हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। इसमें हम नया करते क्या है, इसमें हम Mnemonics की टेक्निक यूज करते हैं और पिक्चर की टेक्निक यूज करते हैं। जिनके Mnemonics पॉसिबल नहीं होते, हम उनको पिक्चर की हेल्प से या फिर स्टोरी की हेल्प से याद करने की कोशिश करते हैं, ताकि जब exam में आप जाओ, वहाँ पे आपको जब वर्ड दिखे तो आपको तुरंत स्ट्राइक कर जाए कि इस पिक्चर के साथ हमने रिलेट किया था, इस स्टोरी के साथ या इंसिडेंट के साथ रिलेट करके इसको सीखा था, ठीक है। तो आपको चीज़ें ज़्यादा समय तक याद रहेंगी। और हमारी ये क्लास डेली फाइव पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे english की होती है, ठीक है। vocab की क्लास, ये सिर्फ vocab की क्लास नहीं है, आप बोल सकते हो कंप्लीट english grammar की क्लास है, क्योंकि हम इसमें english grammar के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस कर लेते हैं, रिसेंट exam के पी वाई क्यू के क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा ये कंप्लीट पैकेज है english का, ठीक है। और अभी तक हमने सक्सेसफुली 22 क्लासेस कंडक्ट कर ली है। आज हमारा एपिसोड 23 या बोल सकते हो आप क्लास 23 है। तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि मैं हर क्लास के एंड में होमवर्क देता हूँ, जिसको अगले दिन डिस्कस करता हूँ। तो लास्ट क्लास के होमवर्क का आंसर किया मधुलिका पाटिल ने, सैम सचन ने, ठीक है, और स्वाति जी ने। इन सब ने अच्छे से आंसर किया और सबका आंसर सही है। कुसुम शर्मा लिखती हैं कि अमेजिंग सेशन, अगर आपको अच्छा लगता है सेशन, ठीक है। सैम सचिन भी बोल रहे हैं वंडरफुल एंड फ्रूटफुल सेशन। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो आप ज़्यादा लोगों में शेयर करें, ठीक है, ताकि उन्हें भी लाभ मिल सके और हमारे चैनल के साथ बने रहे। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं आज का क्लास और जानते हैं कि आज का हमारा पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है बेलिजरेंट। बेलिजरेंट मतलब क्या होता है? लड़ाकू, ठीक है। फाइटर लोग को देखते होगे, जैसे कि ये माइक टाइसन है, तो ये क्या है? बेलिजरेंट है, लड़ने के लिए हमेशा उतावले रहते हैं, ठीक है। अगर हम सिनोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा होस्टाइल, एंटागोनिस्ट, एग्रेसिव, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। हम इसको कैसे यूनिक वे में याद कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने किसी को रेंट पे दिया बेल, ठीक है, बेल आपने किसी को रेंट पे दिया और बार बार बजा रहा है, उसे खराब कर दिया, आप किसी को रेंट पे दे रहे हो बेल और वो बार बार बजा के खराब कर रहा है, तो क्या होगा फिर आपका उससे लड़ाई हो जाएगा, तब एग्रेसिव हो जाओगे, लड़ाकू बन जाओगे, ठीक है, कैसे तुमने मेरे बेल को खराब कर दिया। तो Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा फ्रेंडली और पीसेबल। पीसेबल मतलब क्या होता है? शांति प्रिय, ठीक है, जिसको लड़ाई झगड़ा पसंद हो, शांति वातावरण पसंद हो, ठीक है। तो आपको आई होप कि ये वर्ड समझ आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड जो हमारा है वो है बेनिफिशियल। बेनिफिशियल मतलब क्या होता है? लाभदायक, ठीक है, जो आपके लिए बेनिफिशियल हो, आपके लिए लाभदायक हो। जैसे कि आप देख सकते हो फ्रूट्स हैं, ठीक है, ये प्रॉपर डाइट आप लोगे तो आपके हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। तो इसके Synonyms की बात कर ले तो क्या क्या होगा? एडवांटेज, फेवरेबल, यूजफुल, ये सब क्या है, इसके Synonyms है, ठीक है। ये इजी वर्ड है बेनिफिशियल, आपने बहुत जगह सुना होगा, एडवांटेज भी सुना होगा जब आप साइंस पढ़ते हो या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हो, उसमें एडवांटेज डिसएडवांटेज पढ़ते हो, तो Antonyms क्या हो जाएगा? डिसएडवांटेजियस, ठीक है। डेट्रीमेंटल, डेट्रीमेंटल मतलब क्या होता है? हानिकारक, जो आपके लिए लाभदायक नहीं है, ठीक है।
तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बेनिफिशरीज, ठीक है। बेनिफिशरीज कौन होते हैं? लाभार्थी। इसको बोल सकते हैं रिसिपेंट्स, हेयर, रिसीवर। जैसे कि आप बैंक में अगर अकाउंट खुलाते हो तो आपको वहाँ पे बेनिफिशरीज में नाम देने पड़ते हैं कि अगर आपको बाय द चांस कुछ हो जाता है तो आपका सारा लाभ जो भी आपने पैसे जमा पूंजी के रखा है वो उन व्यक्ति को मिल जाए। तो जो उस व्यक्ति जो लेता है उसी को बोलते हैं बेनिफिशरी, लाभार्थी, ठीक है, जो उस पैसे को लेता है, ठीक है। ऐसे याद करो कि बेन गया फिशिंग करे, ठीक है, फिशिंग करने गया। बेन आपका अच्छा दोस्त है, जब फिशिंग करेगा, मान लो कि बेन को कुछ हो गया तो सारे फिश किसको मिलेंगे? आपको मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं बेनिफिशियरी मतलब लाभार्थी। एंटोनिम्स हो जाएगा गिवर, डोनर, जो दे रहा है, ठीक है। बेनिफिशियरी जो ले रहा है, डोनर जो दे रहा है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बेनोवोलेंस। बेनोवोलेंस मतलब होता है भलाई, ठीक है। आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, बेन था उसने वायलेंस छोड़ दिया, ठीक है, अब वो मारपीट छोड़ दिया, वायलेंस करना छोड़ दिया, तो अब क्या हो गया, वो भलाई कर रहा है। अगर आप वायलेंस छोड़ते हो तो क्या करोगे, भलाई ही करोगे। तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे काइंडनेस, कंपैशन, गुडविल, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। देख पा रहे होंगे इस व्यक्ति को कैसे इसकी हेल्प कर रहा है कि वो पहाड़ी पे चढ़ पाए, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा स्पाइट, मैलिस। मैलिस मतलब क्या होता है, द्वेष, ठीक है। मैल जो होता है बैड के लिए वर्ड, रूट वर्ड होता है, तो आप याद रखना मैल हमेशा बैड के लिए ही रूट वर्ड होता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बेनाइन। बेनाइन मतलब होता है अनुकूल, ठीक है, फेवरेबल, काइंडली, फ्रेंडली, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। इजी वर्ड है, छोटा वर्ड है, तो आपको चीज याद रहेंगी बेनाइन का, इसके Mnemonics की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा अनफ्रेंडली, हॉस्टाइल, मतलब क्या होगा, शत्रुतापूर्ण, ठीक है, जो आपका फ्रेंड ना हो, ठीक है, आपके साथ फ्रेंडली बिहेवियर ना करे, ठीक है। बेनाइन मतलब जो आपके साथ फ्रेंडली बिहेवियर करे, ठीक है, आपके अनुकूल हो, फेवरेबल हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आप इस फिगर को देख पा रहे होंगे, ठीक है, तो ये कपल हो सकते हैं या फिर कोई भी लड़की मोहतरमा है तो उन्हें देख के ये क्या हो रहा है, काइंड पर्सन बन रहा है, ठीक है, ये बंदा बहुत काइंड है, उनके साथ जेंटल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जैसा कि आपको पता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है, और यही मैंने होमवर्क में दिया था कि one who tells future from the star, तो उसका सही आंसर है एस्ट्रोलॉजर। एस्ट्रोलॉजर्स कौन होते हैं? ज्योतिषी। आपने न्यूज में देखा होगा जो आपके तारे के बारे में बताते हैं कि आपका ग्रह क्या है, आपका कौन से राशिफल में क्या है नहीं है, तो वो सब क्या होता जो बताते हैं उन्हें कहते हैं एस्ट्रोलॉजर, ठीक है। जो आपका स्टार्स देख के आपके फ्यूचर्स बताते हैं कि आपके भविष्य में क्या घटना घटने वाली है, आपके साथ क्या अच्छा होने वाला है, क्या बुरा होने वाला है, ये सब चीज आपको डिटेल में बताते हैं, ठीक है।
एक और होते हैं जो कि नंबर से बताते हैं, तो आप लोग कमेंट में उसको भी करना कि जो लोग नंबर देख के बताते हैं, आपका फ्यूचर प्रिडिक्ट करते हैं, उनको क्या बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट मतलब क्या होता है? अंतरिक्ष यात्री, जो कि स्पेस में ट्रेवल करते हैं। A person who is trained to travel in space, ऐसा व्यक्ति जिसको ट्रेनिंग दी जाती है, प्रॉपर ट्रेनिंग कि आप स्पेस में कैसे जाओगे स्पेसशिप के द्वारा, ठीक है। तो जो व्यक्ति जाते हैं उसी को बोलते हैं एस्ट्रोनॉट, ठीक है। ये आप बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, बहुत ही ईजी है, तो मुझे नहीं लगता कि आप लोग इससे वंचित होंगे, आप लोग सभी को ये चीज़ पता होगी। चलिए नेक्स्ट बात कर ले एस्ट्रोनॉमी, ठीक है। एस्ट्रोनॉमी मतलब होता है खगोल शास्त्र, the scientific study of sun, moon, star, planet ETC. तो वैज्ञानिक रूप से जब स्टडी करते हैं हम सूर्य का, चंद्रमा का, तारों का, ग्रहों का, तो उसी को बोलते हैं एस्ट्रोनॉमी, खगोल शास्त्र, ठीक है। आप लोगों ने ये चीज़ पढ़ रखा होगा पहले भी, आप लोग के लिए बहुत ईजी है, ये सब इजी वर्ड है। आज के सेशन में सारे इजी वर्ड है जिससे आप पहले से रूबरू हो, ठीक है। और बहुत सारी क्लासेस भी आपने कर रखी है हमारी, तो आपको सारी चीज़ें फैमिलियर हो गई हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमने क्वेश्चन आंसर में डिस्कस कर रखी है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं एस्लम। एस्लम किसको बोलते हैं? शरण स्थल या पागल खाना या अस्पताल, ठीक है। ऐसा प्लेस जहाँ पे हम या तो रिफ्यूजी को शरण देते हैं या फिर हॉस्पिटल होता है मेंटली इल पर्सन के लिए, ठीक है, जिनको क्योर किया जाता है, जिनका केयर ध्यान रखा जाता है, ठीक है। तो बोल सकते हैं place that provide refugee a hospital where people who were mentally ill could be cared for often for a long time, ठीक है, लंबे समय तक हम उन्हें रखते हैं, तो उसी को बोलते हो एस्लम, ठीक है। इसको शरण स्थल भी बोल सकते हैं, अगर मेंटली इल पर्सन के क्योर करेंगे तो उसको पागल खाना भी बोलेंगे, और हॉस्पिटल का भी काम करता है कि जो रिफ्यूजीज वगैरह आते हैं, अगर उन्हें चोट पहुंचा हो तो उनका देखभाल करते हैं, लंबे समय तक रहे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा एथिस्ट। एथिस्ट कौन होते हैं? नास्तिक। कौन नास्तिक कौन होते हैं? जो पर्सन बिलीव नहीं करते हैं गॉड में, ठीक है। A person who does not believe in God, उन्हें ही बोलते हैं एथिस्ट, मतलब नास्तिक, ठीक है। आस्तिक नास्तिक आपको पता ही है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि हमारा ईडियम एंड फ्रेज का सेशन आ जाता है, तो आज का जो ईडियम है वो है अलाइव एंड किकिंग, मतलब क्या है? अच्छे स्वास्थ्य में, इन गुड हेल्थ, ठीक है। आप इस बूढ़ी औरत को देख सकते हैं, ये किक कर रही है और अलाइव भी है, जीवित भी है, तो बोल सकते हैं कि ये अभी इसका स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, ठीक है। तो बी अलाइव एंड किकिंग मतलब क्या होता है? Be in good health and active. अभी भी आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा है और आप अभी भी एक्टिव है, तभी तो ऐसे एक्सरसाइज कर रहे हैं, किसी को किक मार रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑल एगॉग। ऑल एगॉग मतलब क्या होता है? हैरान, अमेज हो जाना, ठीक है।
आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस इमेज से देखो, ये बंदा अपनी पत्नी का ड्राइंग बना रहा है, बहुत ही प्यारा ड्राइंग बनाया है, ठीक है। जब ये शो करेगा तो इसकी पत्नी ऑल एगॉग हो जाएगी, हैरान हो जाएगी। और उसके बाद जो होगा वो आपको भी पता है कि क्या होगा, फिर पति को घर के बाहर सोना पड़ेगा या फिर घर से निकलना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए आप इस पिक्चर को याद रखना, आपको ऑल एगॉग का मतलब खुद ब खुद समझ आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ऑल एंड सनड्राई, ठीक है। मतलब क्या होता है ऑल एंड सनड्राई क्या है? मतलब हर कोई बिना भेद का, मतलब एवरीबॉडी विदाउट डिस्टिंक्शन, ठीक है, ऑल इंक्लूड। जब सब कुछ को इंक्लूड कर देंगे तो ऑल एंड सनड्राई। ऐसे याद रखो कि अगर आप धूप में सूखने के लिए रखते हो कोई भी चीज़ को, मान लो गीला कपड़ा है, ठीक है, हर तरह का गीला कपड़ा है, तो ऐसा नहीं कि उसके साथ भेदभाव होता है कि ये नहीं सूखेगा वो नहीं सूखेगा, तो धूप की धूप में सारी चीजें अच्छे से सूखती है, एक बराबर सूखती है, मतलब कोई भी भेदभाव नहीं होता है कि आप इस कपड़े को, आपका कपड़ा महंगा है तो इसको धूप लगेगा, ये कपड़ा सस्ता है तो इसे धूप नहीं लगेगा। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं ऑल एंड सन ड्राई। अगर धूप में आप किसी को ड्राई कर रहे हो तो वो सन जो है किसी के साथ भेदभाव नहीं करता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लें। नेक्स्ट है ऑल हैंड्स ऑन डेक, ठीक है, मतलब समस्या के समय मदद के लिए सभी का उपलब्ध होना, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे बोट वगैरह होती है या शिप होती है तो उसमें एक डेक होता है। अगर सब लोग डेक पे हाथ रख रहे हैं मतलब क्या है कि कोई समस्या आ गई है जिसमें सब लोग शामिल हैं और उन्हें निजात पाने के लिए, ठीक है, हेल्प कर रहे हैं। Everybody available to help with a problem. आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो जाए, आपके जितने भी दोस्त हैं अगर आपके साथ हो, ठीक है, तो आप बोल सकते हैं all hands on the deck, मतलब आपके समस्या में मदद करने के लिए सब लोग तैयार हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है all hat and no cattle, ठीक है, सारी टोपियां हैं लेकिन कोई भी मवेशी नहीं है, मतलब आप डींग हाँक रहे हो, आप कह रहे हो कि मैं बहुत अच्छा काउबॉय हूँ, ठीक है, बहुत अच्छी अच्छी टोपियां पहन रखी है, काउबॉय वाले सारे हैट होते हैं ना, सारे हैट पहन रखे हो, लेकिन आपके पास एक भी मवेशी ही नहीं है, कोई जानवर ही नहीं है जिसको आप चारा के लिए ले जाओ, तो क्या होगा, आप डींग हाँक रहे थे कि मैं बहुत बड़ा किसान हूँ, ये वो जो डींग हाँकते हैं। All mouth and no action, ठीक है, जो है सो बात है, कोई एक्शन नहीं कर रहा है, ठीक है। One who is full of big talk but lack substance and action, ठीक है, जो कि बड़ी बड़ी बातें फेंकता है पर असल में कुछ होता नहीं है। होते हैं बहुत सारे लोग जो बड़ी बड़ी डींगे हाँक देते हैं, ये है मेरे पास वो है, जब आप उनके पास जाओ तो कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम ओपन करते हैं, चाबी ले जाते हैं फिर उसको ओपन करते हैं। तो जब ओपन होता है तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे क्लास के साथ रेगुलर बने होंगे तो आपको पता होगा कि क्या निकलता है। अगर आप नए हैं तो मैं बता दूं कि इसमें से निकलता है 100 गोल्डन रूल्स english grammar के, जिसके हेल्प से हम एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो हम एक साथ 100 रूल्स डिस्कस नहीं कर सकते, तो इसलिए हम डेली एक एक रूल करते हैं ताकि आपको चीज़ें क्लियर रहे और ज़्यादा समय तक याद रहे। तो अभी तक हमने 22 क्लास की है तो 22 रूल डिस्कस कर लिए। आज हमारे ट्वेंटी थर्ड रूल की बारी है। तो ये रूल कह क्या रहा है, ठीक है, तो two auxiliaries can be use with one principal verb, ठीक है, दो एक्सिलरी को यूज कर सकते हैं एक प्रिंसिपल वर्ब पे, लेकिन कब? जब form of principal verb is appropriate in both auxiliary. जब जो वर्ब का फॉर्म है, प्रिंसिपल वर्ब जो है उसका फॉर्म अप्रोप्रिएट है दोनों एक्सिलरीज के लिए। जैसे आपने लास्ट क्लास में देखा होगा, ठीक है, तो आई भी लगा था और सिस्टर्स भी लगा था वहां पे, ठीक है, तो आई के लिए एम लगता है और सिस्टर्स के लिए क्या लगता है, इज लगता है, तो दोनों अलग अलग हो गए थे। तो वैसा कंडीशन नहीं होना चाहिए। जब ऐसा कंडीशन जब प्रिंसिपल वर्ब एक लगे तो आप क्या कर सकते हैं, अलग अलग एक्सिलरीज वर्ब यूज कर सकते हैं आप, ठीक है। जैसे सेंटेंस देखो, he never has and never will take such strong measure, ठीक है, तो आप यहाँ हैज के साथ भी टेक लगा सकते हो या नेवर के साथ भी, तो करेक्ट क्या हो जाएगा, ही नेवर हैज कॉमन ले लिया हमने, ठीक है, हैज दोनों के साथ लगेगा, taken and never will take such strong measure, ठीक है, तो टेकन को हमने यहाँ भी ले लिया है, ठीक है। चलिए आप इस चीज को याद रखना, इससे ज्यादा तो सवाल नहीं आते पर कभी-कभी सवाल इस रूल से देखने को मिल जाती है, तो आप एक बार इसको ध्यान में रखना, उतना भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर मैंने सोचा कि डिस्कस कर दूं कि हो सकता है exam में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो अगर आ जाए तो आपको चीजें ध्यान में रहेंगी तो आप आसानी से कर पाओगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि क्वेश्चन आंसर का सेशन होता है, vocab के क्वेश्चन करते हैं, तो सेवेंथ दिसंबर के शिफ्ट टू तक की बात कर ली थी, आज हम शिफ्ट थ्री की बात करेंगे, ठीक है। आपको दस सेकेंड मिलते हैं क्वेश्चन के आंसर करने के लिए, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन आपको कह रहा है कि ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम है turn over a new leaf, बहुत ईजी ईडियम है, चार ऑप्शन है, to stop finally, to plant a tree, to take a break, to begin again. चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा, बहुत बार पूछा जा चुका और इजी भी है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा टू बिगिन अगेन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है विविड का, ठीक है, आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का, वैसे तो इजी वर्ड है, चार ऑप्शन है, इनविजन, मर्की, परसीव, एप्रहेंड, ठीक है। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया और आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो विविड मतलब क्या होता है आपको पता है, चमकीला, इसको बोल सकते हैं फ्लैशी, ठीक है। मैं पहले सिनोनिम्स बता दूं आपको, खुद ब खुद एंटोनिम्स पता चले। फ्लैशी बोल सकते हैं आप, फ्लैम्बॉयंट बोल सकते हैं, ठीक है, फ्लैम्बॉयंट, ठीक है, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा, वो होगा मर्की, ठीक है। इनविजन की बात कर ले, इनविजन मतलब होता है कल्पना करना, ठीक है, आप बोल सकते हो इमेजिन, ठीक है, इमेजिन बोल सकते हो, फैंसी बोल सकते हो, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। मरकी मतलब होता है क्या, फीका, ठीक है, जैसे विविध मतलब चमकीला था तो मरकी मतलब फीका, आप बोल सकते हो फेडेड, ठीक है, ये डी है फेडेड। और क्या बोल सकते हो, इंस्पीड बोल सकते हो, इंसिपीड होता है, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, पेल बोल सकते हो, ठीक है। ये सब इसके क्या है, सिनोनिम। परसीव आपको पता है, परसीव मतलब वो क्या होता है, अप्रहेंड, परसीव, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के सीनो है, ठीक है, ये इसके सीनो है। चलिए मैं लिख देता हूँ सीनो है, मतलब क्या होता है, समझना, अंडरस्टैंड करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है एक्सेप्ट का, बहुत इजी है, आज का सबसे इजी क्वेश्चन है। रिस्पॉन्ड, एग्री, कंफर्म, डिनाई, ठीक है, इसके लिए दस सेकंड काफी था, तो इसी के साथ टाइम अप हो गया। तो एक्सेप्ट मतलब क्या होता है, स्वीकार करना, तो डिनाई मतलब क्या होगा, इनकार करना, यही इसका एंटोनिम्स है। रिस्पॉन्ड मतलब क्या होता है, प्रतिक्रिया देना, ठीक है, रिएक्शन बोल सकते हो। एग्री आपको बताया, कंसेंट बहुत बार पढ़ा चुका है। एग्री, कंफर्म, पुष्टि करना, कंफर्म मतलब होता है पुष्टि करना, रेटिफाई बोल सकते हैं इसको, इंडोर्स बोल सकते हैं। चलिए इसका मैं लिख दूं, रेटिफाई, इंडोर्स, ठीक है। ई लगाओ फिर भी सही है, और अगर यहाँ पे आप आई लगा दो तो फिर भी सही है, दोनों मीनिंग होता है, ठीक है। और एग्री रिस्पॉन्ड बहुत इजी वर्ड है, तो आपको पता है ये चीजें। चलिए नेक्स्ट बात कर ले, आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, होल्डिंग ऑन टू समथिंग और keeping an opinion with determination, ठीक है। चार ऑप्शन है, आप एलिमिनेशन से भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप आप लोग सभी ने आंसर कर दिया होगा और सही आंसर किया होगा। तो इसका जो सही आंसर वो है टेनेसियस, ठीक है। चलो, ग्रेसियस, ऑब्नॉक्सियस, लोकेसियस, इन सबको मैं आगे डिस्कस करने वाला हूँ क्लासेस में, इसलिए यहाँ पे मैं इससे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। और आपकी इच्छा हो तो आप इसको होमवर्क में आंसर कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, अ फेयर विदर फ्रेंड, बहुत बार ssc में आ चुका है, बहुत ही कॉमन है। चार ऑप्शन है, a close friend, a pen friend, a selfish friend and old acquaintance. चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया है। आपको पता ही होगा कि फेयर विदर फ्रेंड कौन होता है, सेल्फिश फ्रेंड को बोलते हैं, ठीक है, जो अपना हमेशा मतलब निकाल लेता होगा, ठीक है, फर्क नहीं पड़ता उसको कि आप कैसे स्थिति में हो, अपना मतलब निकाल लेता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिमिलर मीनिंग यानी कि सिनोनिम्स बताने कंसाइज का। चार ऑप्शन, क्लियर, वर्बोज, शार्प, टर्स। आप इसको एलिमिनेशन से भी इजीली कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए फटाफट आंसर करिएगा। तो इसी के साथ टाइम अप हो गया और आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर किया होगा। तो कंसाइज का जो सही सिनोनिम्स है वो है टर्स, इसको आप बोल सकते हो संक्षिप्त, ठीक है, आप इसको ब्रीफ बोल सकते हो, ठीक है, समरी भी बोल सकते हो। क्लियर आपको पता है, स्पष्ट होता है, ठीक है, क्लियर, साफ, स्पष्ट, ठीक है। वर्बोज कौन होता है? वाचाल, जो बहुत बोलता हो, ठीक है, उन्हीं को वर्बोज बोलते हैं। इसको सरकम लोकेटर भी बोलते हैं, सरकम लोकेटरी भी बोलते हैं, माउथी भी बोलते हैं। चलिए एक लिख देता हूँ मैं, माउथी, शायद आपने सुना हो या नहीं सुना हो, तो इसको माउथी भी बोलते हैं। और सरकम लोकेटर तो आपको पता ही है कि सरकम लोकेटरी भी बोलते हैं। शार्प मतलब क्या होता है? तेज, फास्ट बोल सकते हो इसको, रैपिड बोल सकते हो, ठीक है, फास्ट, रैपिड, ये सब इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है पेनीलेस का। ये भी बहुत इजी वर्ड है, चार option, space, spacious, rich, dream, ठीक है, जिसके पास एक भी पेनी ना हो, पेनी पैसे को बोलते हैं, ठीक है। तो आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो पेनीलेस मतलब क्या होता है? दरिद्र, ठीक है, पुअर, ठीक है, आप बोल सकते हो प्योर, पुअर बोल सकते हो, स्कैली बोल सकते हो, ठीक है, जिसके पास कुछ नहीं है, ठीक है। स्पेस आपको पता है, स्पेस क्या बोल होता है, जगह होता है, या फिर स्पेस का अंतरिक्ष भी ले सकते हो आप, ठीक है। स्पेशियस मतलब क्या होता है? बहुत बड़ा, बिग, जाइगेंटिक, ये सब होता है। इसको आप बोल सकते हो ह्यूज, जाइंट, ठीक है, मैमूथ, ये सब आप इसको बोल सकते हो, लार्ज, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स है। रिच आपको पता है, तो इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? रिच, जिसको अमीर बोलता है, आप इसको बोल सकते हैं एफ्लुएंट, एफ्लुएंट, ठीक है, वेल्दी, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ऑपुलेंट, ऑपुलेंट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। ड्रीम मतलब क्या होता है? सपना, ठीक है, जो आप देखते हो, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो फैंटेसी भी बोल सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको होमवर्क में बताना है वन वर्ड इसका, ठीक है, one who makes an official examination of account, बहुत ही ईजी है। और आपको कब से कब तक करना है, तो हमारी क्लास 5:25 तक आई होप ओवर हो जाती है, तो उससे लेके 10 बजे तक, दस, दस पी एम तक सेम डे करना है, ताकि मैं अगले दिन इंक्लूड कर पाऊँ कमेंट आपके, ठीक है, जैसे कि आज के क्लास में लास्ट क्लास वालों का किया है। तो चलिए आगे। तो आज का क्लास आपको कैसा लगा, ठीक है, जैसा भी लगा आप मैं कमेंट में बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें जिन्हें कि vocab की क्लास करनी हो, या कह सकते हो कि कंप्लीट english grammar की क्लास करनी हो जिसमें कम टाइम में vocab भी डिस्कस कर ले, ठीक है। जैसे कि आप देख पाते हो बहुत सारा vocab भी डिस्कस हो जाता है, क्वेश्चन आंसर भी बहुत सारा डिस्कस हो जाता है और इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस हो जाते हैं।
और अब कंपेयर करो तो बहुत सारे ऐसे क्लास होते हैं जो 8 से 10 क्वेश्चन ही कराते हैं और 25 से 30 मिनट उनके चले जाते हैं vocab के क्वेश्चन। और मैं उतने समय में आपको 15 वर्ड बढ़ा देता हूँ vocab के, 15 से ज़्यादा ही पढ़ाता हूँ। उनके साथ जो आप सिनोनिम्स देखो, Antonyms देखो तो ज़्यादा हो जाती है। तो अप्रॉक्स आप मान के चलो कि 20-25 वर्ड भी पढ़ा देता हूँ और 7-8 क्वेश्चंस भी करवा देता हूँ। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा क्लास है, कम टाइम में आपको बहुत चीज़ें मिल रही है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, कुछ नेक्स्ट टॉपिक पे कुछ नया लाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।